अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, चैनल Indian Dastarkhwan में आज हम बनाएंगे sabudana khichdi. ये देखिए, एक एक दाना अलग है खिचड़ी का, sabudana का। काफ़ी टेस्टी ये बनकर तैयार तैयार होती है और काफ़ी अच्छी लगती है खाने में। रेसिपी पसंद आने पर आप चैनल को ज़रूर से Subscribe कीजिएगा। चलिए इसको शुरू करते हैं बनाना। इसको मैंने एक ट्रिक के साथ बनाया है जिससे कि ये काफ़ी Khila Khila दाना हमारे खिचड़ी बनकर तैयार हुई है। इसको बनाने के लिए ये देखिए, बड़े साइज़ वाला मैंने sabudana लिया है। ये मैंने एक कप से थोड़ा कम लिया है और इसको हम भिगोएंगे सबसे पहले। तो इसको हम एक बर्तन में डालेंगे और इसको हम सॉक करेंगे तकरीबन दो से तीन घंटे। तो पहले हम इसको वॉश कर लेंगे अच्छे से। इसको हम दो से तीन पानी से अच्छे से इस, इसको रगड़ कर इस तरह से देखिए हाथों से रगड़ेंगे। जो इसमें थोड़ा सा पानी में वाइट पाउडर सा इसमें आ जाता है, ये हमें नहीं चाहिए। ये वाइट इसको हम निकाल कर फेंकेंगे और इसमें हम साफ़ पानी डालेंगे। पहले हम इसको दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश करेंगे, उसके बाद ही हम इसको भीगने के लिए रखेंगे तकरीबन दो घंटे। ये देखिए अभी भी इसमें थोड़ा पानी है, मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। तो बस थोड़ा ही हम इसमें पानी डालेंगे जिससे कि बस sabudana जो है वो अच्छे से पानी में डूब जाए। बस इतना ही पानी हमें डालना है, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना। बस sabudana सारे हमारे पानी में अच्छे से डूब जाने चाहिए, जैसे कि भीग जाने चाहिए। बस इसको हम दो घंटे रखेंगे। दो से तीन घंटे के बाद इसको हम चेक करेंगे खोलकर। ये देखिए ये अच्छे से सॉक हो गया है, भीग गया है ये अच्छे से। और एक एक दाना देखिए अलग है, इसीलिए मैंने आपको जैसे बताया कि इसमें पानी बस थोड़ा ही डालेंगे, sabudana जितना है बस उतना ही पानी डालेंगे। और ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये सॉफ्ट हो गया है। बस इसको अब हम बनाएंगे। एक एक दाना देखिए अलग है। इसको बनाने के लिए INGREDIENTS देख लेते हैं। sabudana मैंने साइड रख दिया है। एक बड़ा प्याज लिया, इसको मैंने चॉप किया है। और एक बड़ा टमाटर लिया है, इसको मैंने चॉप कर लिया है। थोड़ी सी कोरिएंडर लीफ ली है और दो हरी मिर्च को चॉप किया है। एक इंच का अदरक का टुकड़ा लेकर उसके चॉप कर लिया है। इसी के साथ वन टीस्पून ज़ीरा लेंगे, हाफ टी स्पून मैंने सब्ज़ी मसाला लिया है, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा खिचड़ी में। इसी के साथ मैंने काली मिर्च का पाउडर ले लिया है, ब्लैक पेपर पाउडर। और ये मैंने मूंगफली ली है, ये हाफ कप है तो उसका मैंने आधा लिया, मतलब एक चौथाई कप हो गई है। एक चौथाई कप लेंगे, अगर आपको थोड़ा कम करना है या ज़्यादा करना है आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। कढ़ाई में हम ऑयल डालेंगे, दो टेबल स्पून मैंने कुकिंग ऑयल डाला है। ऑयल गर्म होगा, इसमें हम वन टीस्पून ज़ीरा डाल देंगे। ज़ीरा का कलर चेंज होगा तो हम इसमें अदरक डाल देंगे चॉप की हुई।
थोड़ा भून लेंगे अदरक को हम। बस इसी के साथ हम प्याज डाल देंगे चॉप की हुई, और प्याज को हम थोड़ा भूनेंगे। प्याज को हमें लाइट गोल्डन कलर कर लेना है, मगर इसी के साथ हम मूंगफली भी डाल देंगे, क्योंकि मूंगफली मैंने ये कच्ची ली है, इसको हम फ्राई करेंगे। इसको भी भूनना बहुत ज़रूरी है मूंगफली को। आप चाहें तो इसको अलग से भी फ्राई कर करके डाल सकते हैं। मैंने प्याज के साथ डाल दिया है, जिससे कि प्याज भी हमारी फ्राई हो जाएगी और इसी के साथ मूंगफली भी ये फ्राई हो जाएगी अच्छे से। मूंगफली का कलर चेंज हो जाना चाहिए और प्याज का भी। मूंगफली देखिए ये चटकने सी लगी है, इसको मैंने मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर रही हूँ। कलर चेंज हो जाने तक बस दो से तीन मिनट में ही ये फ्राई हो जाएगी अच्छे से। और प्याज का भी ये देखिए कलर चेंज हो गया है। अब बस इसमें हम टमाटर डालेंगे और हरी मिर्च डाल देंगे। भूनेंगे, लो फ्लेम कर देंगे ताकि जो टमाटर में डाला है ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। लो फ्लेम पे इसको हमें टमाटर को सॉफ्ट कर लेना है, भून लेना है। नमक डालेंगे हम इसमें, तकरीबन मैं हाफ़ टी स्पून से थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि हमें इसमें sabudana भी डालना है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। हाफ़ टी स्पून से थोड़ा ज़्यादा मैंने डाल दिया है। मिलाएंगे अच्छे से। ये देखिए टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है। अब बस इसमें ये सब्ज़ी मसाला डाल देंगे और ब्लैक पेपर डालेंगे। तकरीबन हाफ़ टी स्पून से थोड़ा मैंने कम डाला है क्योंकि टेस्ट का भी ध्यान रखना है, काफ़ी तीखी नहीं हो जाए हमारी खिचड़ी। बस इसमें sabudana डाल देंगे, सारा डालेंगे और लो ही फ्लेम पे इसको हम मिक्स करेंगे, एक हिसाब से भूनेंगे। इसको हमें तब तक भूनना है जब तक कि ये ट्रांसपेरेंट सा इसका कलर नहीं हो जाता, क्योंकि ये वाइट है। ये देखिए, इसको हमें मीडियम फ्लेम पे ही, आप चाहे भून लीजिए या लो फ्लेम पे, इसको हमें भून लेना है तकरीबन दो से तीन मिनट। इसी तरह से चलाते हुए हम इसको भूनेंगे। कुछ देर में आप देखेंगे इसका कलर चेंज हो जाता है। ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया भी हम डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को मैं यहाँ पे लो कर देती हूँ क्योंकि मैंने मीडियम कर दिया था। बस मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर चलाएंगे। इसी तरह से धीरे धीरे हाथों से हम इसको मिक्स करेंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं। अच्छे से मिक्स होने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इसका कलर थोड़ा ट्रांसपेरेंट सा हो गया है। हमें ट्रांसपेरेंट ही कलर इसका कर लेना है। इसी तरह से मिलाते हुए इसको हम तकरीबन बस एक से दो मिनट और भूनेंगे। उसके बाद हम इसको सर्व कर लेंगे। ये देखिए ज़रा भी ये आपस में चिपकी नहीं है, एक एक दाना खिला हुआ है sabudana का।
बस ये तैयार हो गई है, इसको हम सर्व कर लेंगे अब। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और इसको बच्चे भी बहुत अच्छे से खाना पसंद करते हैं, क्योंकि ये तो sabudana है, सॉफ्ट होता है खाने में और मूंगफली बच्चे पसंद करते हैं खाने में। आप चाहें तो इसको शाम के स्नैक्स में भी बना सकते हैं चाय के साथ, काफ़ी टेस्टी लगती है ये खिचड़ी। ये देखिए बहुत ही खुशबूदार, क्योंकि हमने इसमें सब्ज़ी मसाला भी ऐड किया है तो एक इसका टेस्ट बढ़ जाता है। रेसिपी पसंद आने पर चैनल को ज़रूर से Subscribe करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करिएगा। अल्लाह हाफिज़।